प्रदेश अध्यक्ट शौकत अली के खिलाब सामप्रदाइक सोहार्थ बिगाड़ने के आरोप में मुकदमा दर्ज हुआ है वहीं दो आयोजकों के खिलाब पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है बतादे की AIM IIM के प्रदेश अध्यक्ट संभल में एकनीजी कारेकरम में भड़काऊ वियान बाजी कर सामप्रदाइक सोहार्थ बिगाड़ने की कोशिश की थी जिसके बाज संभल के ही हिंदू संगठन से दूए अक्षित अग्रवाल की तहरीर के आधार पर सदर कोतवाली संभल पुलिस ने शौकत अली के लामा आयोजक असद अब्दुल्ला और चौधरी मुशिर खां के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है पुलिस अदिक्षक चक्रेश मिश्रा ने बताया कि मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और आगे की कारवाई की जा रही है संभल पुलिस के दौरा एक वाइरल वीडियो का संग्यान लेते हुए शौकत अली जो आजमगड के रहने वाले हैं इनके द्वारा संभल कस्वे में एक प्राइवेट कारिक्रम के दौरान सामपरदा एक स्वाहार बिगाडने वाली कतपे बातें कही गई इसका एक वीडियो सोचल मीडिया में वाइरल हो रहा है एक प्राइवेट विक्ति की तहरीर पर शौकत अली के विरुद्ध धारा 153A 295A 188 के अंतरगत FIR पंजीक्रत किया गया है इसमें अन्य विदिक कारिवाई की जा रही है मैं इस पश्ट करना चाहूंगा कि किसी भी प्रकार की बयानवाजी जिससे की धार्मिक सोहार बिगड़ता है इसके लिए अगर कोई विर्ति करता है तो उसके विरुद्ध कड़ी वैदानिक किया है सबसे बड़ी बात माने मुक्षम अंची जी के लिए उलता सिदा बोला आप इस तरह इससे उन्हें देख सकते हैं उन्होंने बहुत पुरानी बाते को भी लेके इस बात को पीचा तानी करी जानकारी के साथ हमारे समधाता प्रदीप मिश्र अज्रग्य है प्रदीप क्या कुछ जानकारी मिलके आ पारी है शौकात अली के खिलाब मुकद्मा दर्ज किया गया है साम्प्रदाइक सोहर्द बिगारने के लिए जीब आप तो ददू नकज निकाया चुनाव अपने आने वाले हैं इसको देखते हुआ हर पालिटी आपी देमिन पर आप रही है इसलिए AIMI के प्रिदर देख सौकत अली संबल आये से निजी कारिकरम आये से निजी कारदर में पर दो बिएन दाजी उनकी हुई उन्होंने हिंदो को गोवच्चो आला दो भी मिया रखने वाला तक आप अपर प्रियों कि अपर्स जानिस के अपर अपर आप अपर जो निजी निजी वाल जो बाटता ही हुआ हूँआ के काहले ब्रवारी अनोंने जो एसलाब दश्वा बाट इंडिया आप कडोर कर तार्वाइट लाएगी जी हुआ हुआ है शुप्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए प्रदेख यूपी परिवाहन विभाग का अहन फैसला निया वहन खरिद्दे समय नौमिनी का भी देना होगा नाम वहन माली की लुक्य के बाद दुपोती थी परिशानी वहनों के प्वामित वहस्तानांत्रण को लेकर के होती थी परिशानी इसी के चलते परिवाहन विभाग ने ये बड़ा कदम उठाया है यूपी परिवाहन विभाग का अहन निया वहन खरिद्दे समय नौमिनी का भी देना होगा नाम यूपी परिवाहन विभाग का ये आयमनेंड है वाहन मालिक की मृत्व के बाद कोती थी परिशानी वाहनों के स्वामित्व हस्तानांत्रन को लेकर के ये बढ़ी पहल की गई है इसी के चलते परिवाहन विभाग ने ये बड़ा कदम उठाया है वाहन मालिक की मेत्व के बाद होती थी परिशानी वाहनों के स्वामित वहस्तानांत्रन को ले करके परिशानी होती थी इसी के चलते परिवहन विभाग ने ये बड़ा कदम उखाया है इसी ख़बर पर जाना जनकारी के साथ हमारे लखनाव वीरोहयर जू दानिश जुड़ गया है दानिश क्या कुछ जानकारी मिलके आप आ रही है यूपी परिवहन विभाग का ये रहन मिलना है अब नया वाहन खरिते समय नौमिनी का भी नाम देना होगा अब देखे बिलकुल उस्तर परदेश में वी यूपी परिवान विभाग का एम रिड़े लिया गया है और वाहन का इस्ते समय नौमिनी का भी नाम देना होगा और वाहन मालिक की मृत्ति के बाद परिशानी होती थी कि उसको देखे होए उस्तर परिवान वारत है तो आम इस परिवान विभाग को लेकर व्योज़ा बनाई है इसके चलते परिवान वारतने ही इस वे मंधन जो है मुखमंचिरी का पहले से चल रहा था जिसको लेकर के मेटिंग ओर इस तर दिया गया है स्कतना माएगा, उसको रहेगा उसで उसका क्लैम मिल जाएगा उसका वहां स्वामिंगी थी इसका नॉमिल मना जाएगा जिसको लेकर कर उत्त प्रदेश में इसमें बढ़ी खबर है परिवान विभाद की और इसमें इतने भी सिर्गे त्रीवल सेंत्ल जिया जितने जो ट्रा अगली खबर अलिगड़ से है जहां सीम योगी आदितनात आज जू अलिगड़ के दोरी पर रहेंगे सीम अलिगड़ में 446 करोन की 64 विकास परेजनाओ का लोकारपन करेंगे वहीं सीम अलिगड़ को सबसे बड़ी सौगार स्मार्ट सीटी के तहत हैविटेट सेंटर के उधगातन के साथ विभिन शिरानियास और लोकारपन भी करेंगे सीम कारिकरम में लाभार्तियों को स्विकृति पत्र भी वित्रित करेंगे साथी राजा महेंद्र प्रताप युनिवर्सिटी के विकासकारियों के निर्मान का जायजा भी लेंगे इसके बाद सीम योगी अधितिनाथ सांसव बिधायक और अधिकारियों के साथ सरकीट हाउस में बैठक भी कर सकते हैं सीम योगी अधितिनाथ का आज अलिगर्दोरा जहां वो कई विकास पर युजनाओं का लोकारपन और शिलानियास करेंगे कारिकरम मेला भार्तियों को स्विकृति पत्र भी बित्रित करेंगे सीम राजा महंद्र प्रताप युनिवर्सिटी के विकास कारियों के निर्माल का जायजा भी ले सकते हैं अलिगर्द से इस वक्त की बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं सीम योगी अधितिनाथ का आज संभावित दौरा है अलिगर्दा जहां वो 446 करोर की 64 विकास पर रिजनाओ का लोकारपण करेंगे ख़बर सीतापूर से है जहां प्रात्मिक विद्याले के निड़े मिल में दूद के अंदर छिटकिली के अउशेस मिलने के मामले में बड़ी कारवाई हुई है एवियसे की जाच के बाद वेशिक शिक्चाधिकारी ने स्कूल में कारेरत 4 रसुल्यों को तदकाल प्रभाव से हटाने के निड़ेश दे दिया है और साथी स्कूल की प्रधाना ध्याविका को प्रतिकुल प्रविष्ट दे करके जवाब तलब किया है इस घटना में दूद पीकर स्कूल के तकरीबन 40 बच्चों की हालत बिगड़ गई थी वहीं बच्चों की हालत बिगड़ने पर डॉक्टरों की टीम ने पहुँच कर सभी को प्रात्मिक उप्चार दिया इससे सभी बच्चे सुरक्षित बच गए हैं वहीं डियम ने मामले में जाच की आदिश दे दिये थे इस वक्ट की आप बड़ी खबर आपको बता रहे हैं सीतापुर से है ये खबर प्रात्मिक विद्याले के मिड्य मील में दूद के अंदर शिपकिली के उशेष मिलने के मामले में बड़ी कारवाई की गई है ABSA ने ये बड़ी कारवाई की है जिसके बाद वेशिक्षिक्चा अधिकारी ने स्कूल में कारेरा चार रसुयों को ततकाल प्रभाव से हटाने के निर्देश दे दिया है साथी स्कूल की प्रधाना अधियाविका को प्रतिकूल प्रविष्ट देकर जबाब तलब किया गया है सीतापुर से ये बड़ी ख़वर आपको बता रहे हैं मिड़े मिल में चिपकिली के उशेष मिलने के मामले में बड़ी कारवाई ABSA ने की है चार रसुयों को निलंबित कर दिया गया है शीतापुर से इस वक्त की बड़ी ख़वर आपको बता रहे हैं प्रात्मिक बिद्याले के मिड़े मिल में दूद के अंदर चिपकिली के उशेष मिलने के मामले में बड़ी कारवाई ABSA की जौँच की बाद बेशिक्षिक चादीकारी ने स्कूल में कारेरत चार रसुयों को ततकाल प्रभाव से हटाने के निर्देश दे दिये हैं साथी स्कूल की प्रधाना अध्यापिका को प्रतिकूल प्रविष्ट देकर जबाब तलब किया है इसी ख़बर पर जादा जनकारी के साथ हमारे संबालता शिवराज जुड़ गया है शिवराज क्या कुछ जनकारी मिल के आप आ रही है प्रात्मिक विद्याले के मिड़्े मिल में छिपकिली के आउशेस मिले है जी बिल्कुल देखिए आपको बताना चाहूँगा ये गुंदला महू इलाके का मामला है जहां पे दूद में छपकली गिर जाने से जो बच्चों ने जो दूद किया था उसमें 32 बच्चे बीमार भी परे इसमें चार की हालत कमभीर हुई थी और बात की जाए वहां पे रसुईया है और टीचर उनकी लापरवाही कही जाए या इस तरी के कुछ भी कहा जाए तो सबसे बड़ी लापरवाही है कि बच्चों का जो भोजन बंदा था तो उनको पहली बाद चौने नहीं चाहिए था वहां से अचने नहीं चाहिए था अलो जी जी कितने बच्चे लगबग विमार हैं और क्या प्रधाना अध्यापिका पर भी कोई कारवाही की गई है जी बिलकुल देखिए आपको बताना चाहूंगा कि 32 बच्चे बीमार थे और जिसमें जो रफुईया है उसको हटाने के निद्देश दिये गए हैं और बात कही जाए प्रधाना अध्यापिका को उनको भी जांच चल लाई है और जांच के बाद कारवाही उनके भी की जा साथ जो देश का बाबिस कहे जाते हैं बच्चे उनके साथ इस तरीके के खिलवार होता है जहां पर स्कूल में सो बच्चे पड़ते हैं उनको मतलब सभी को एक साथ में दूद जो दिया गया और उन्होंने पिया 32 बीमार हुए तो इसमें सबसे बड़ी लापरभाही जो ह कि का आगे इस तरह के कोई मामले ना मिले कि शुक्रिया आपका शिवराज ज्यादा जानकारी के लिए जम्मो कश्मीर में आतंकियों ने एक बार फिर टार्गेट किलिंग की वारदात को अंजाम दिया है इस बार उन्होंने बाहरी मजदूर की जगा कश्मीरी पंडित को निशाना बनाया है आतंकियों के कश्मीर जुन के शोपिया जिले में एक कश्मीरी पंडित को गोली मार कर जखने कर दिया इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई हाला कि अब तक किसी आतंकी संगठन ने इसकी जिम्यदारी नहीं लिए इसलिए पुलिस को भी इसके बारे में जानकारी नहीं है कि किस संगठन ने टार्गेट किलीन को अंजाम दिया जम्मु कश्मीर पुलिस ने बताया है कि आतनकबादियों ने एक कश्मीरी पंडित पुरन कृष्ण भट को गोली मार दी है अगली ख़बर प्रियागराज से है जहां माफिया अतीक हमत के बेटे एली समय दो के खिलाब पांच करोड की रंगदारी मांगने की मामले में चार शीट लगा दी गई है विवेचना में सामने आये तत्यों के आधार पर कारवाई करेली पुलिश ने की है अतीक के खिलाब भी विवेचना पूरी हो चुकी है और जल्द ही आगे की कारवाई की जाएगी करेली थाने में दर्ज मुकदमे में साथ महीने से फरार चल रहे अतीक के छोटे बेटे अली ने इसी साल 30 बुलाई और अमन ने 16 अगस्त को इस मामले में कोट में आत्मसमर पढ़ किया था जहां से दोनों को जिल भेज दिया गया था इसी ख़बर पर हमारे साथ वीरो हेड दानिश जुड़ गया है दानिश क्या कुछ जानकारी मिल के आप आ रही है माफिया अतीक हमत के बेटे अली समय दो के खिलाब पांच करोड की रंगदारी मांगने की मामले में चार शीट लगा दी गई है बड़ी कारवाई की गई है अतीक हमत के बेटे के खिलाब प्रयाग राज से इस वक्ती बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं अतीक हमत के बेटे के खिलाब बड़ी कारवाई की गई है पांच करोड की रंगदारी मामले में चार शीट दाखिल कर दिया गया है चारशीट लगा दी गई है वीवेचना में सामने आये तत्यों के अधार पर ये करेली पुलिस ने ये बड़ी कारवाई की है अतीक के खिलाब वीवेचना पुरी हो चुकी है और जल्द ही आगी की कारवाई की जाएगी इसी कबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे लखनों वीरोहेट दानिश दानिश क्या कुछ जानकारी मिलके आप आ रही है प्रियाग राज में इस वक्त बड़ी कारवाई की गई है अतीक अहमत के बेटे के खिलाब रंगदारी मामले में चारशीट लगा दी गई है इस वक्त बड़ी कारवाई की गई है अतीक और उनके बेटे की जेल में बनने जिस तरीके से ये कारवाई चल रही है मुझे लगा अवी और तरवाई क्या गई है जैसे मैंने पहले भी बताया था कि उस्तर पर्देस सरक्तार के टूप और जो सबसे पहला जो एम है वह उस्तर पर देस में जंगराज की ख़सा में चाहा हो नटारी हो हो चाहा हो अक्षान आटारी हो चाहा हो वीजए मिश्ड कि यहां पर उस्तर प्रदेश सरकाब ने सबसे पहला ताइस कुछा यह है कि उसी में आज यह बड़ी कारवाई की गई है शुक्रिया आपका दानिश जाला जनकारी के लिए उत्तर प्रदेश की योगी आदितिनाज सरकार ने हाल ही में राजी में चल रहे गैर मानिता प्राप्त मदर्सों के सर्वे का आदेश दिया था आदेश के बाद उत्तर प्रदेश में गैर मानिता प्राप्त मदर्सों के सर्वे का काम चल रहा है बतादे कि अभी तक 802 सर्वे का काम पूरा हो गया है मिली जानकारी के नुसार 602 में से 500 गैर मानिता प्राप्त मदर्सों की सर्वे का काम पूरा कर लिया गया है सर्वे के दोरान प्रदेश के कई जिलू में बड़े अस्तर पर गैर मानिता प्राप्त मदर्सा पाए गए हैं बतादे कि ये मुरादाबाद में गैर मानिता प्राप्त मदर्सों का सबसे बड़ा जाल सामने आया है जिसमें अभी तक मुरादाबाद में सबसे ज़ादा गैर मानिता प्राप्त मदर्से मिले है फिलाल इस बुल्टेल में सिर्फ इतना ही देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे निउज वर्ल इंडिया